हरिओम। मैं सेवन क्लास की हिंदी साहित्य की एक कविता पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है आत्मत्राण। आत्मत्राण के रचनाकार हैं रविंद्रनाथ ठाकुर और अनुवाद किए हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। चूँकि ये बंगला भाषा में रचित है, इसका हिंदी में अनुवाद किए हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। आत्मत्राण शीर्षक जो है, पहले इसको समझ लें। आत्मा का अर्थ है स्वयं, त्राण का अर्थ है मुक्ति। तो स्वयं की मुक्ति, स्वयं की मुक्ति। विपदाओं से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं, केवल इतना हो करना मैं कभी न विपदा में पाऊँ भय। दुख ताप से व्यथित चित्त को न दो सांत्वना नहीं सही, पर इतना होवे करना मैं दुख को मैं कर सकूँ सदा जय। कोई कहीं सहायक ना मिले तो अपना बल पौरुष ना हिले, हानि उठानी पड़े जगत में, लाभ अगर वंचना रही तो भी मन में ना मानूं छे। विपदा, विपत्ति, मुसीबत करना में दूसरे पर दया करने वाला। विपदाओं, विपत्ति, मुसीबत से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं है ईश्वर। हे करुणामय, हे दया के सागर, केवल इतना हो कि मैं विपत्ति में हमेशा अपने को धैर्यवान पाऊं। मैं विपत्ति से, मुसीबत से कभी घबराऊं नहीं। कवि कहते हैं कि रविन्द्रनाथ ठाकुर कहते हैं कि दुख ताप से व्यथित, मतलब दुख ताप कष्ट की पीड़ा, व्यथित दुखी चित्त मन सांत्वना दिलासा। दुख ताप से, कष्ट की पीड़ा से मेरा मन दुखी हो तो आप ना दे सांत्वना मुझे, पर इतना होवे करना मैं, हे दया के सागर, आप इतना करें कि दुख में मैं अपने विपत्ति में मैं सदा अपने को विजय पाऊं। मुझे ऐसा धैर्यवान बना दीजिए। अगर मनुष्य दुख में अपने आप को दुखी कर लेता है और समाप्त कर लेता है अपने आत्मसम्मान को, तो वो और भी डर जाता है। वह डर जाता है तो उससे कोई काम नहीं हो सकता है। इसलिए हे ईश्वर, हे दयामय, आप मुझे उस विपत्ति पर विजय पाने की क्षमता दें, सामर्थ्य दें। कोई कहीं सहायक नहीं मिले, अगर सहायक का अर्थ है मददगार, अगर कहीं भी मुझे सहायता किसी से भी नहीं मिले तो अपना बल पौरुष, अपना पौरुष जो है, अपना पराक्रम, अपने सामर्थ्य, का कहीं भी अपने सामर्थ्य मेरा ना दिख सके, ना हिल सके। अगर संसार जगत में, संसार में मुझे हानि उठाना पड़े तो भी लाभ से अगर मैं वंचित रहूं तो भी मन में मैं मन को अपने आत्मसम्मान का नाश नहीं करूं। हे ईश्वर, अगर संसार में मुझे कोई सहायता करने वाला नहीं भी मिले, फिर भी मेरी जो क्षमता हो, मेरा सामर्थ्य हो, उसको आप हमेशा सजग रखें। हानि भी उठानी पड़े संसार में, लाभ मुझे नहीं मिले, लाभ से मैं वंचित रहूं, फिर भी मेरे मन में कभी भी क्षय नहीं हो, मेरा आत्मसम्मान नाश नहीं हो। इन पंक्तियों में कवि रविंद्रनाथ ठाकुर ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे प्रभु, दुख और कष्ट से मुझे बचा कर रखो। मैं तुमसे ऐसी कोई भी प्रार्थना नहीं कर रही हूँ, बल्कि मैं तो सिर्फ तुमसे यह चाहती हूँ कि तुम मुझे उन दुख तकलीफों को झेलने की शक्ति दो। उन कष्टों के समय मैं कभी भी ना डरूं, उनका सामना करूं। उस दुख की पीड़ा से दुखी मेरे मन को आप हौसला मत दो, परंतु धैर्यवान बना दो ईश्वर, परंतु धैर्यवान बना दो ईश्वर। मेरा त्राण करो अनुदिन, तुम यही मेरी प्रार्थना नहीं, बस इतना हो भी करना मैं, तरने को, तरने की हो शक्ति या ना मैं। मेरा भार अगर लघु करके ना तो संत्वना नहीं सही, केवल इतना रखना अनुनय, वहन करूं इसको निर्भय, वहन कर सकूं इसको निर्भय। नत सिर होकर सुख के दिन में, तब मुख पहचानूं छिन छिन में। दुख रात्रि में करे वंचना, मेरी जिस दिन निखिल मही, उस दिन ऐसा हो करना मैं, तुम पर करूं, तुम पर करूं नहीं कुछ संशय। मेरा त्राण करो, त्राण मतलब भय निवारण, बचाव, मुक्ति, अनुदिन प्रतिदिन, तरने पार करना, अनामय रोग रहित स्वस्थ। तुम मेरा त्राण करो, मेरा भय निवारण करो प्रतिदिन। यह मेरी प्रार्थना नहीं है ईश्वर कि आप मेरे कष्ट को, मेरी जिम्मेवारियां जो हैं उनको आप खत्म कर दे। मेरी जितनी भी पीड़ा आए, मेरी जितनी भी कष्ट आए संसार में, उसको आप खत-, खत्म कर दें। मैं ये नहीं चाहती हूँ, बस इतना होवे करना मैं, हे दया के सागर, बस इतना कर दीजिए कि इस संसार में तरने की शक्ति हो और हमेशा मैं स्वस्थ रहूं।
मेरा भार लघु कम, सांत्वना हौसला तसल्ली, अनुनय विनय प्रार्थना, वहन सामना करना, निर्भय बिना डर के। मेरा भार अगर लघु करके, ना तो सांत्वना नहीं सही, मेरी जिम्मेवारी को आप आप छोटा कर दे, केवल इतना रखना अनुनय अनुनय विनय प्रार्थना नहीं है ईश्वर मुझसे। मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ कि आप मेरे जिम्मेदारी को छोटा कर दें, ऐसी सांत्वना मुझे नहीं दीजिए, मेरे कष्ट पीड़ा को आप ख़त्म कर दे, ऐसी नहीं चाहिए। आपसे इतनी विनती है कि मैं हर कष्ट पीड़ा को अपने संसारिक सुख में जो वहन कर सकूं, इसका, इसको मैं हमेशा निर्वाह कर सकूं और निर्भय बनी रहूं। नत सिर होकर सुख के दिन में तब मुख पहचानूं छिन छिन में। नत सिर, सिर झुकाकर, दुख रात्रि, दुख से भरी रात, निखिल संपूर्ण संशय संदेह। नत सिर यानी सिर झुकाकर सुख के दिन में भी मैं, तब मतलब तुम्हारा मुख मुंह को पहचानूं छन छन में। दुख रात्रि अंधेरी रात्रि में करे वंचना, मुझे अंधेरी रात्रि में भी कोई मुझे वंचित कर दे, धोखा दे दे। जिस दिन निखिल मही सारा संपूर्ण, निखिल मतलब संपूर्ण, मही मतलब पृथ्वी, तो दुख रात्रि अंधेरी रात में मुझे सभी सारी पृथ्वी के मनुष्य मुझे धोखा दे दे, फिर भी दया के सागर हे करुणामय, मैं आप पर कुछ भी संशय संदेह ना कर सकूं। आप ऐसा मुझे धैर्यवान बना दें, इतना सामर्थ्य दें। इन पंक्तियों में कवि रविंद्रनाथ ठाकुर ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं, हे प्रभु, मेरी आपसे यही प्रार्थना नहीं है कि आप प्रतिदिन मुझे भय से दूर रखें, आप केवल मुझे निरोग अर्थात स्वस्थ रखें, ताकि मैं अपनी शक्ति के सहारे इन संसार रूपी सागर को पार कर सकूं। मेरे कष्टों के भार को भले ही कम ना करो, ना ही मुझे तसल्ली दो, लेकिन मुझे समर्थवान धैर्यवान बना दो। धन्यवाद।